Hello दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। मेरा नाम नासिर है और आप देख रहे हैं AB Tech Vlog. तो दोस्तों आज मैं करने वाला हूं DT100 versus HW22pro का comparison test. देखेंगे कि कौन सी वॉच ज़्यादा बेहतर है और इन दोनों वॉच में से आप लोगों को कौन सी वॉच परचेस करनी चाहिए। तो अगर आप लोग दोनों में से कोई भी वॉच परचेस करने की सोच रहे हैं तो वीडियो को पूरा ज़रूर से एंड तक देखें ताकि आप लोगों के मन में जितनी भी डाउट है वो क्लियर हो जाएँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को आगे भी मिलती रहे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये रही दोनों वॉच, राइट साइड में HW22pro और लेफ्ट साइड में DT100। तो सबसे पहले दोनों की बॉक्स कंटेंट की बात करें तो DT100 में आपको कुछ इस तरह का बॉक्स मिलता है और बॉक्स कंटेंट की बात करें तो यहाँ पर आपको सिंगल स्ट्रैप मिल जाता है जो कि यहाँ पर लगा हुआ है, एक यूज़र मैनुअल मिल जाती है और एक मैग्नेटिक केबल मिल जाता है। वहीं HW22pro की बात करें तो यहाँ पर भी कुछ इस तरह का बॉक्स मिलता है और बॉक्स के अंदर आपको एक वायरलेस चार्जर मिल जाता है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और यहाँ पर आपको सिंगल स्ट्रैप मिलता है जो कि वॉच में लगा हुआ है और एक यूज़र मैनुअल मिल जाती है। तो बॉक्स कंटेंट की बात करें तो यहाँ पर DT100 से यहाँ पर बेटर क्वालिटी का आपको चार्जर मिलता है, वायरलेस चार्जिंग का आपको सपोर्ट मिल जाता है HW22pro में, तो ये चीज़ इसमें अच्छी मिल जाती है। बाकी आते हैं वॉच की तरफ। दोनों की डिज़ाइन की बात करें तो ऑलमोस्ट एक जैसी डिज़ाइन है, ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं है। वहीं बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो बिल्ड क्वालिटी दोनों की एक जैसी है। मुझे DT100 की बिल्ड क्वालिटी थोड़ा सा बेटर लगी। बाकी यहाँ पर आपको जो क्रॉन मिलता है दोनों में काफ़ी अच्छे से वर्क करता है और क्रॉन के नीचे आपको HW22 में बटन मिल जाती है, जबकि DT100 में आपको कोई भी बटन नहीं मिलती है। तो यहाँ पर ये चेंजेस देखने को मिलते हैं। बाकी डिज़ाइन में बिल्कुल सेम है। स्ट्रैप की क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पर आपको जो बॉक्स में स्ट्रैप मिलता है HW22 में उतनी अच्छी क्वालिटी का नहीं मिलता है। बाकी आप चेंज कर सकते हैं स्ट्रैप को, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। वही DT100 की बात करें तो यहाँ पर बॉक्स में आपको काफ़ी अच्छी क्वालिटी का स्ट्रैप मिलता है और इसमें भी आपको चेंजेबल स्ट्रैप का फीचर मिल जाता है, तो कोई भी स्ट्रैप परचेस करके इसमें लगा सकते हैं। डिस्प्ले की बात करें तो यहाँ पर आपको दोनों ही वॉच में सेम साइज़ की डिस्प्ले मिल जाती है। डिस्प्ले काफ़ी ज़्यादा शार्प है, ब्राइट है और कलर काफ़ी पंची आते हैं। बाकी ब्राइटनेस की बात करें तो यहाँ पर HW22pro की डिस्प्ले काफ़ी ज़्यादा ब्राइट है कंपेयर टू DT100, जबकि DT100 की डिस्प्ले को भी आप आराम से आउटडोर में यूज़ कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। बट फिर भी ब्राइटनेस जो मिलती है वो HW22pro में काफ़ी ज़्यादा मिलती है, तो डिस्प्ले के मामले में थोड़ा सा ये आगे निकल जाती है। वहीं टच रिस्पॉन्स की बात करें तो दोनों में आपको टच रिस्पॉन्स काफ़ी अच्छा मिलता है, काफ़ी स्मूथ मिलता है, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। स्मार्ट मेन्यू की बात करें तो यहाँ पर DT100 में मैं दिखा देता हूँ, स्मार्ट मेन्यू काफ़ी कम लैग करता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं काफ़ी स्मूथ स्मार्ट मेन्यू आपको मिल जाता है। वहीं HW22pro की बात करें तो यहाँ पर जो स्मार्ट मेन्यू है वो थोड़ा सा ज़्यादा लैग करता है, यहाँ पर देख सकते हैं। तो स्मार्ट मेन्यू ज़्यादा अच्छा DT100 में मिलता है। मेन्यू स्टाइल की बात करें तो यहाँ पर आपको DT100 में चार तरह की मेन्यू स्टाइल मिलती है। एक तो हनी कॉम हो गई, दूसरी स्टाइल की बात करें तो कुछ इस तरह की आपको स्टाइल मिलती है, तीसरी इस तरह की आपको यूनिक प्रकार की स्टाइल मिलती है जो कि किसी भी वॉच में नहीं मिलती है, और चौथी स्टाइल की बात करें तो यहाँ पर आपको लिस्ट वाली मेन्यू मिलती है। वहीं HW22pro की बात करें तो यहाँ पर आपको पांच तरह की मेन्यू स्टाइल मिल जाती है। एक तो 6 एप्लीकेशन वाली मिलती है, वो मैं दिखा देता हूँ।
तो कुछ इस तरह से मिलती है जैसा कि एफ के एटी एट में मिलती थी, ओल्ड मॉडल है थोड़ा सा। उसके बाद सिक्स एप्लीकेशन अलाइन, तो उसको मैं दिखा देता हूँ, तो ये इस तरह से मिलती है। उसके बाद तीसरी मेन्यू स्टाइल की बात करें तो स्मार्ट स्टाइल होगी जो कि एप्पल वॉच में रहती है। और चौथी मेन्यू स्टाइल की बात करें तो यहाँ पर आपको नाइन एप्लीकेशन वाली मेन्यू स्टाइल मिल जाती है। और लास्ट मेन्यू स्टाइल की बात करें तो काफ़ी यूनिक है, इस तरह से मेन्यू स्टाइल आपको मिलती है जो कि Xiaomi के वॉच में रहती है। तो यहाँ पर आपको पाँच तरह की मेन्यू स्टाइल मिल जाती है, जबकि यहाँ पर आपको चार तरह की मेन्यू स्टाइल मिलती है। बट यहाँ पर मुझे ज़्यादा बेटर लगी मेन्यू स्टाइल। दोनों वॉच में आपको कॉलिंग फीचर मिल जाता है और काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क करता है। बाकी फ़ोन बुक की बात करें तो H W twenty two pro में आपके फ़ोन बुक के जितने भी नेम है वो शो होते हैं, तो ये इसका काफ़ी अच्छा फीचर लगा। वहीं डी टी वन हंड्रेड की बात करें तो यहाँ पर फ़ोन बुक के बीस नेम ही शो होते हैं और वो भी अच्छे से सिंक नहीं होते हैं, कभी कभी दो तीन नेम ही शो होते हैं, तो ये दिक्कत वाली बात है। जबकि यहाँ पर सारे नेम शो होते हैं। और नोटिफिकेशन की बात करें तो दोनों में ही आपको नोटिफिकेशन मिल जाती है, मैसेज को आप पढ़ सकते हैं, बट रिप्लाई करने का कोई भी ऑप्शन नहीं मिलता है दोनों में। और दोनों में जो मैसेज आते हैं वो पूरे मैसेज आते हैं, आप स्क्रॉल करके पढ़ सकते हैं। वॉच फेस की बात करें तो यहाँ पर आपको डी टी वन हंड्रेड में ग्यारह वॉच फेस का सपोर्ट मिलता है इनबिल्ट, और काफ़ी अच्छे अच्छे वॉच फेस यहाँ पर आपको मिल जाते हैं। वहीं इसकी एप्लीकेशन की बात करें तो यहाँ पर आपको one hundred and two watch face का सपोर्ट मिलता है, तो यहाँ से आप वॉच फेस को डाउनलोड कर सकते हैं। तो काफ़ी सारे वॉच फेस आपको यहाँ पर मिल जाते हैं और इसमें आप कस्टम वॉच फेस भी लगा सकते हैं। उसके अलावा एच डब्ल्यू ट्वेंटी टू प्रो की बात करें तो यहाँ पर आपको in built forty three watch faces का सपोर्ट मिलता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको डी टी वन हंड्रेड से काफ़ी ज़्यादा वॉच फेस मिल जाता है इन बिल्ट वॉच में, तो काफ़ी अच्छे अच्छे वॉच फेस यहाँ पर भी आपको मिल जाते हैं। वहीं इसकी एप्लीकेशन की बात करें तो यहाँ पर आपको सेवेंटी थ्री वॉच फेस का सपोर्ट मिलता है, तो इसमें भी आपको काफ़ी अच्छा अच्छा वॉच फेस मिल जाता है। बाकी मुझे डी टी वन हंड्रेड का वॉच फेस थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा लगा क्योंकि यहाँ पर आपको काफ़ी सारे एप्पल वॉच के वॉच फेस मिलते हैं, तो यहाँ पर मुझे डी टी वन हंड्रेड का वॉच फेस ज़्यादा अच्छा लगा। बाकी ज़्यादा वॉच फेस आपको H W twenty two pro में मिलते हैं और इसमें भी आपको कस्टम वॉच फेस का फीचर मिल जाता है। दोनों वॉच में आपको पासवर्ड लगाने का फीचर मिल जाता है, तो आप पासवर्ड लगाकर वॉच को लॉक कर सकते हैं और दोनों में काफ़ी अच्छे से वर्क करता है। बाकी बैटरी बैकअप की बात करें तो यहाँ पर मुझे H W twenty two pro की बैटरी थोड़ा सा कमज़ोर लगी। यहाँ पर आपको एक दिन का ही बैटरी बैकअप मिलेगा अगर आप वॉच को फ़ोन से पेयर करके रखेंगे, नोटिफिकेशन ऑन रखेंगे। बाकी डी टी वन हंड्रेड में आपको एक से डेढ़ दिन का भी बैटरी बैकअप मिल सकता है, तो यहाँ पर बैटरी बैकअप के मामले में डी टी वन हंड्रेड मुझे थोड़ा सा बेटर लगी। वहीं चार्जिंग की बात करें तो यहाँ पर आपको मैग्नेटिक चार्जर मिलता है और यहाँ पर आपको वायरलेस चार्जर मिलता है, तो चार्जर थोड़ा सा यहाँ पर बेटर मिलता है एच डब्ल्यू ट्वेंटी टू प्रो में। बाकी मैग्नेटिक चार्जर भी काफ़ी अच्छा होता है। तो बैटरी के मामले में मुझे डी टी वन हंड्रेड ज़्यादा बेटर लगी। दोनों वॉच में आपको म्यूजिक कंट्रोल का फीचर मिल जाता है, मतलब वॉच के जरिए आप अपने फ़ोन की म्यूजिक को कंट्रोल कर सकते हैं। बाकी दोनों में स्पीकर भी मिल जाता है, तो दोनों में आप म्यूजिक को एंजॉय भी कर सकते हैं, म्यूजिक सुन सकते हैं। और स्पीकर क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पर मुझे एच डब्ल्यू ट्वेंटी टू प्रो की स्पीकर क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बेटर लगी। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को सुना देता हूँ ताकि आप लोगों को आइडिया लग जाए। सबसे पहले डी टी वन हंड्रेड में एक सॉन्ग को प्ले करता हूँ मैं।
अभी मैं सॉन्ग प्ले करने वाला हूँ H W twenty two pro में, तो यहाँ पर देखते हैं कितनी अच्छी क्वालिटी मिलती है। तो यहाँ पर आप लोगों को साफ तौर पर पता चल गया होगा कि H W twenty two pro का स्पीकर काफ़ी ज़्यादा बेहतर है। तो स्पीकर क्वालिटी के मामले में H W twenty two pro ज़्यादा बेहतर है। वहीं कॉलिंग फीचर की बात करें तो जाहिर सी बात है इसका स्पीकर ज़्यादा अच्छा है, तो कॉलिंग फीचर भी आप काफ़ी अच्छे तरीके से इसमें यूज़ कर सकते हैं और DT100 में भी यूज़ कर सकते हैं, बट जो आवाज़ आएगी वो ज़्यादा अच्छी आएगी H W twenty two pro में। यू आई की बात करें तो यहाँ पर मुझे DT100 का यू आई ज़्यादा बेहतर लगा, ज़्यादा स्मूथ लगा। बाकी H W twenty two pro की बात करें तो इसका यू आई थोड़ा सा स्लो है, थोड़ा सा लैग करता है। और यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ, DT100 में ऊपर से स्वाइप डाउन करेंगे तो यहाँ से आप शॉर्टकट फीचर यूज़ कर सकते हैं, ब्राइटनेस को कम ज़्यादा कर सकते हैं, म्यूज़िक कंट्रोल कर सकते हैं। उसके बाद नीचे से स्वाइप अप करेंगे तो यहाँ से मेन्यू ओपन हो जाएगी। लेफ्ट साइड से स्वाइप करेंगे तो यहाँ पर स्प्लिट स्क्रीन का फीचर मिल जाता है, जहाँ से आप काफ़ी सारे शॉर्टकट यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद राइट साइड से स्वाइप करेंगे तो यहाँ पर आपको फीचर मिल जाता है, हार्ट रेट मिल जाता है और वेदर का फीचर मिल जाता है। उसके अलावा आप ऐड भी कर सकते हैं। मेन्यू में जाने के लिए आपको क्राउन को प्रेस करना रहेगा और यहाँ से आप मेन्यू में चले जाएंगे। बाकी मेन्यू स्टाइल चेंज करने के लिए आपको दो बार क्राउन को प्रेस करना रहेगा और यहाँ से आप मेन्यू स्टाइल को चेंज कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छा यहाँ पर आपको यूआई मिल जाता है। बाकी डिस्प्ले पर टैप करके होल्ड करेंगे तो यहाँ से आप वॉच फेस को चेंज कर सकते हैं। उसके अलावा क्राउन को रोटेट करके भी वॉच फेस को चेंज कर सकते हैं। तो कुछ इस तरह का यूआई मिलता है इसमें। बाकी H W twenty two pro की बात करें, ऊपर से स्वाइप डाउन करेंगे तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे शॉर्टकट फीचर मिल जाएंगे। उसके बाद नीचे से स्वाइप अप करेंगे तो यहाँ से नोटिफिकेशन शो होगी। लेफ्ट साइड से स्वाइप करेंगे तो यहाँ पर आपको स्प्लिट स्क्रीन का फीचर मिल जाता है और राइट साइड से स्वाइप करेंगे तो यहाँ से वॉच फेस चेंज होगा और क्राउन की मदद से भी आप वॉच फेस को चेंज कर सकते हैं। उसके अलावा मेन्यू में जाने के लिए डिस्प्ले पर टैप करना रहेगा और यहाँ से आप मेन्यू में चले जाएंगे। बाकी यहाँ पर मेन्यू स्टाइल चेंज करने के लिए आपको अंदर जाना पड़ेगा, ऊपर से स्वाइप डाउन करेंगे, उसके बाद इसमें जाएंगे, तब यहाँ से आप मेन्यू स्टाइल को चेंज कर सकते हैं। और डिस्प्ले को ऑफ करने के लिए नीचे वाली बटन को प्रेस करना रहेगा, तब इसकी डिस्प्ले ऑफ होगी। तो यहाँ पर कुछ इस तरह का यूआई मिलता है। बाकी मुझे DT100 का यूआई ज़्यादा बेहतर लगा। दोनों वॉच में आपको रेस्ट टू वेक वाला फीचर मिल जाता है और काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क करता है। आप जैसे ही हैंड को ट्विस्ट करेंगे इसकी डिस्प्ले ऑन हो जाएगी और दोनों में काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क करता है। कनेक्टिविटी की बात करें तो यहाँ पर भी मुझे H W twenty two pro का कनेक्शन ज़्यादा अच्छा लगा, इसमें ज़्यादा स्टेबल कनेक्शन मिलता है आपको, जबकि यहाँ पर DT100 में कनेक्टिविटी का काफ़ी सारा इशू है। एप्लीकेशन की बात करें तो यहाँ पर DT100 में आपको वेयर प्रो नाम के एप्लीकेशन का सपोर्ट मिलता है और एप्लीकेशन काफ़ी सही है।
काफ़ी सारे फीचर इसमें मिल जाते हैं, बट एप्लीकेशन में काफ़ी सारा बग्स है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक फर्मवेयर अपडेट भी आया है, बट ये अपडेट नहीं हो रहा है। मैंने काफ़ी बार ट्राई किया और थर्टीन परसेंट होने के बाद ये ऑटोमेटिक कर जाता है। तो यहाँ पर इसकी एप्लीकेशन में भी काफ़ी सारा बग्स देखने को मिलता है। वहीं H W twenty two pro की बात करें तो इसका कनेक्शन मुझे काफ़ी सही लगा। यहाँ पर आपको आर डी फिट नाम के एप्लीकेशन का सपोर्ट मिलता है और इसकी एप्लीकेशन काफ़ी सही है, इसमें काफ़ी कम बग्स देखने को मिलते हैं। ऐसा नहीं है कि इसमें बग्स नहीं है, इसमें भी थोड़ा बहुत बग्स है, बट कनेक्टिविटी वाला इशू मुझे ज़्यादा इसमें नहीं मिला। एक कमेंट आया था भाई का कि उन्होंने आईफोन के साथ इसको पेयर किया और आईफोन में जो आर डी फिट नाम की एप्लीकेशन है उसमें ज़्यादा बग्स है, तो एंड्रॉयड के साथ ये प्रॉब्लम नहीं है। तो कनेक्टिविटी के मामले में और ऐप के मामले में H W twenty two pro ज़्यादा बेहतर है। फिटनेस वाले फीचर की बात करें तो यहाँ पर आपको दोनों ही वॉच में heart rate, sleep monitoring, S P O two और भी काफ़ी सारे फीचर मिल जाते हैं। बट जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा कि जितने भी फिटनेस वाले फीचर मिलते हैं बिल्कुल फेक मिलते हैं। यहाँ पर बैक साइड में आपको H W twenty two pro में आपको चार एल ई डी लाइट मिलती है और कोई भी सेंसर नहीं मिलता है, जबकि डी टी वन हंड्रेड में आपको चार एल ई डी लाइट मिलती है, उसके अलावा एक सेंसर भी मिल जाता है जो कि प्रॉक्सिमिटी सेंसर है। और अगर आप प्लेन सरफेस पर रखेंगे तो ये हार्ट रेट को मॉनिटर नहीं करता है, जबकि ये मॉनिटर कर लेता है। तो यही बस फ़र्क है दोनों में, बाकी दोनों में जितने भी फिटनेस वाले फीचर है बिल्कुल फेक है। अदर फीचर की बात करें तो यहाँ पर आपको दोनों वॉच में कैलकुलेटर मिल जाता है, कैलेंडर मिल जाता है, अलार्म सेट कर सकते हैं, स्टॉप वॉच यूज़ कर सकते हैं और टाइमर लगा सकते हैं। तो ये सब तो बेसिक फीचर हैं और दोनों में आपको मिल जाते हैं। उसके अलावा फाइंड माई फ़ोन का भी फीचर इसमें मिल जाता है। इसमें आपको H W twenty two pro में वॉइस असिस्टेंट का फीचर मिल जाता है जो कि यहाँ पर डी टी वन हंड्रेड में मिसिंग है। बाकी इसमें आपको दो गेम भी मिल जाती है, जबकि गेम खेलना उतना प्रैक्टिकल नहीं है, बट फिर भी यहाँ पर आपको गेम का फीचर भी मिल जाता है। तो यहाँ पर थोड़ा सा एडवांटेज हो जाती है, जबकि यहाँ पर आपको कोई भी गेम नहीं मिलता है। उसके अलावा वॉइस असिस्टेंट का फीचर नहीं मिलता है। तो फीचर के मामले में H W twenty two pro थोड़ा सा आगे निकल जाती है। तो अब आते हैं फाइनल वर्डिक्ट पे कि कौन सी वॉच आप लोगों को परचेस करनी चाहिए, H W twenty two pro या फिर डी टी वन हंड्रेड। तो सबसे पहले बात करें प्राइस की, तो दोनों का प्राइस लगभग सेम है, दो हज़ार में आपको कोई भी वॉच मिल जाएगी। बाकी प्रोज एंड कॉन्स की बात करें तो कुछ फीचर डी टी वन हंड्रेड में अच्छे मिलते हैं तो कुछ feature H W twenty two pro में ज़्यादा बेहतर मिलते हैं। जैसे कि बैटरी बैकअप की बात करें तो यहाँ पर डी टी वन हंड्रेड ज़्यादा बेहतर है, जबकि डिस्प्ले की ब्राइटनेस की बात करें तो यहाँ पर H W twenty two pro ज़्यादा बेहतर है। वहीं स्मार्ट मेन्यू की बात करें तो डी टी वन हंड्रेड में काफ़ी कम लैग करती है, जबकि H W twenty two pro में ज़्यादा लैग करती है। स्पीकर क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पर आपको H W twenty two pro में मच बेटर स्पीकर मिलता है, काफ़ी क्रिस्प आवाज़ आती है, जबकि यहाँ पर भी अच्छा स्पीकर मिल जाता है, but H W twenty two pro का स्पीकर ज़्यादा बेहतर है। वहीं कनेक्टिविटी की बात करें तो यहाँ पर भी H W twenty two pro ज़्यादा बेहतर है। तो मेरे हिसाब से यहाँ पर H W twenty two pro के लिए जाना चाहिए, काफ़ी सही वॉच है। बाकी जिनको डी टी वन हंड्रेड लेना है तो वो भी ले सकते हैं, काफ़ी अच्छी वॉच ये भी है। दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप जाकर ले सकते हैं। और मैंने डिस्क्रिप्शन में एक कूपन कोड भी दिया है, तो अगर आप उसको यूज़ करते हैं तो डी टी वन हंड्रेड पर आपको दो सौ रुपये का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो बस इस वीडियो में इतना ही। आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you for watching.